जो कानून की चर्चा हम यहां कर रहे हैं यह बहुत गंभीर विशे है क्योंकि जिस मैं बंगाल से आता हूं और पुर्व भारत की पुरिशा के मित्र भी बोलें तो यह बहुत बड़ा समस्चा के रूप में अर्थिक एक अनिमित्ता की जो चर्चा सालों से हो रही देश में उसको रोकने की एक छोटी सी प्रयास हो रही है यह कम से कम मानने प्रशान मंत्री जी और गित्ता मंत्री जी का जो साहसिक कदम है इसके पहले भी सरकार ने ऐसा बहुत कानून बनाया है काम भी किया है इमुनिटेशन से लेकर GST उसी प्रकार यह भी एक बहुत बड़ा इत चिकफांट की कलपना आई थी आज उस लोगों को लूटने के लिए इसकी इंस्ट्रुमेंट के रूम में उपयोग हो रही है अभी तक अभी पिछले 10-12 साल में जो खटना आई है सामने उसमें से पता चलना है कि इसका जड़ बहुत गहरा तक गया है और इसमें हजारों लाखों लोग कितने लाख लोग प्रभावित ओ निश्चित नहीं है एक करोड़ों लोग एक जो रोजवेली चित्पांट की बात आती है बंगाल से उसका एजेंट ही 9 लाख कम से कम है तो ग्राहों कितना होंगे आप समझ सकते हैं इतनी बड़ी समझ्या है तो यह जो कान सर यह जो घटना है चीट फांट के माध्यम से अता धन का एकत्रित होती है उस धन कहां कहां जाता है इसका कोई सीमा नहीं है और उसमें वैवसाई, राजिन्टी वीद, बुरोक्रेट्स, सीनेमा स्टार, फिल्म स्टार सब लोग संग लगना है क्योंकि धन बहुत है उस ध संग का दुरुपयों करके समाज में हर जगा लोग पहुंच जाते हैं चुनाओं को प्रहवित किया जाता है, राजिन्टी को प्रहवित किया जाता है, मीडिया को प्रहवित किया जाता है और चुनाओं को प्रहवित करके लोग जीत के आते हैं यहां भी ऐसे बहुत लोग तो यह जो हाँ जो यह जानकाली में जो है मैं सब के सामने रखाओं कि इस मामला से जुड़ा हुआ बिशा है मोद है और कब से कम मेरे विशे पर तो टिपनी नहीं करें जी मोद है तो यह जो बात है कि समाज में एक अविश्वास की बातावन बना है बिशेस करके राजिनिती छेत्र में काम करने वाले लोगों का इमेज में बहुत ज्यादा थक्का लगा है कुछ थोड़ी सी संखा में लोग इस घोटाले में संगलगने है और उसका खामियाजा हम लोगों को भुगतना पड़ रहा है जो सच्चाई और इमांदारी के साथ राजिनिती करना चाहते है यह देश की राजिनिती को बहुत बड़ा रुक्सान पहुँचाया है इसलिए इसकी निराकरण होनी चाहिए इसकी समाधान होनी चाहिए और यह जो बैवस्ता हो रहे कि आगे ऐसा घटना ना हो इसी दिश्ची साम यह कदब उठाया जा रहे बहुत अची बात है लेकिन जो हो गया है वो इतना बड़ा घटना है इसे गरीब लोग विश्वास के करन इसमें पैसा लोग लगाते हैं जो सबजी का बिजनिस करने वाले हैं और छोटी मोटे रिक्सा कराने वाले टोटो उटो चलाने वाले लोग हैं जो बेटा का उचा पढ़ाई करने के लिए पैसा रखा था बेटी के साधी के लिए रखा था कभी पक्का मकान याद घर का छट बनाने के लिए पैसा रखा था के लिए बहुत बड़ी एक कैलेंज था मुझे लगता है कि सरकार ने जो कदब उठा रहे हैं बहुत अच्छा है लेकिन जो मानिय स्वदसों ने जो विशोय को सामने दिश्टियाकरशन किया बित्तमंत्राला मानिय विश्टमंत्री की तरफ से इसका निराकरण होना चाहिए और राजिती इसके साथ जो संगलगन हो जाती है लोग इसमें इंफॉल्ड हो जाते हैं लालज दिया जाता है एक छोटी सी बिशोय लेकर करके एक कमपानी आज कितने हजार करोर कलेक्शन किया है किसी कोई इससा हिसाब नहीं है करिब धाई सोल से ज़्यादा ऐसे चिटप करके इसना बढ़ा बनाया है और राजिंती को को खुलिशिस किया है बहुत दुरुबाव के जने स्थिती है मुझे लगता है कि एक कानून जरूर पास होना चाहिए और जाहे तो इसको और कड़ाई से करना चीए दोज फड़ा और बढ़ाना चीए नहीं तो बीमारी को औ प्रूबाव मुझे लगता है